तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lattafa pride सीरीज के Al Areeq Silver के बारे में, और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lattafa pride series review part 8। Hello दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Fragstalk. इस चैनल पे हम fragrance related बातें करते हैं और जो ये फ्रेग्रेंसेस आप देख रहे हैं इनके ऑलरेडी हम वीडियोस बना चुके हैं जो अलग-अलग पार्ट्स में हैं। ये 7, 6, 5 और जितने भी पार्ट्स आगे बनाए हुए हैं उन सब में ये आपको देखने को मिल जाएंगे। Lattafa के ये प्राइड सीरीज के बहुत प्रीमियम कलेक्शन है और काफी बढ़िया fragrance क्वालिटी आपको मिल रही है, परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा मिल रहा है और यूनिक फ्रेग्रेंसेस आपको मिल रही है। ज्यादा क्लोन्स व्लोन्स आपको नहीं, नई नई चीजें आपको इसमें देखने को मिल रही है। वहीं आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lattafa Al Areeq Silver के बारे में। तो बॉक्स और प्रेजेंटेशन की बात करते हैं। प्रेजेंटेशन काफी बढ़िया है। यहाँ पे कुछ आपको बखूर बर्नर टाइप का देखने को मिलेगा और यहाँ पे Al Areeq Silver लिखा हुआ है, मेड इन यूएई प्रोडक्ट है, दुबई के प्रोडक्ट है, तो परफॉर्मेंस काफी बढ़िया आपको इंडिया में मिल जाएगी। EDP वर्जन है, 100 एमएल का बॉटल है और बढ़िया नॉर्मल सा बॉक्स है, ब्लैक सिल्वर थीम में है। लेकिन सबसे खास बात यह है कि जब आप बॉक्स ओपन करते हैं तो ये बहुत बढ़िया सा आपको पैकेजिंग देखने को मिलता है, जो गिफ्टिंग पर्पस के लिए भी काफी बढ़िया है। आप अपने खुद के लिए भी लेना चाहें तो भी काफी बढ़िया ही है और अच्छा प्रोटेक्शन दिया हुआ है, मुझे काफी अच्छा लगा इसका प्रोटेक्शन भी। और ये जो, आ, जितनी भी प्राइड सीरीज है आपको जैसा कि मैंने बताया यहाँ बुक्स मिल रही है जिसमें सारे जो प्राइड सीरीज के फ्रेग्रेंसेस हैं उसका डिस्क्रिप्शन आपको देखने को मिल जाता है। और ये जो बॉटल है ग्रीन टाइप की बॉटल, कुछ इस तरीके से बढ़िया सॉलिड सी बॉटल है, काफी थिक है और जो इसका कैप है वो भी काफी सॉलिड आपको देखने को मिल जाता है। अब इसे मैं स्प्रे करता हूँ और फिर बताता हूँ किस तरीके की fragrance आपको इसकी मिलती है। मैंने इसका टेस्टर ऑलरेडी यूज किया हुआ था, छोटे-छोटे 15 एमएल के। हम्म, इसकी जो fragrance है काफी तगड़ी सॉलिड fragrance है, हर किसी को सजेस्ट नहीं करूंगा। शुरुआत से ही इसके अंदर लेदरी खुशबू मिलने लगती है, जो शार्प सा एनिमलिक कैंकी लेदर है वो मिलने इसमें लग जाता है। तो अगर आपको बोल्ड थीम पसंद है, डार्क थीम पसंद है तो ही इसे लीजिएगा, उस तरीके की इसकी fragrance है। लेदर की खुशबू इस पूरे fragrance में प्रोमिनेंट है। उसके साथ में इसके अंदर आपको ऊद के हिंट भी देखने को मिलते हैं, जैसा कि इसमें ये बखूर बर्नर बताया हुआ है। और अगर आप समझते हैं कि कोई अच्छा सा बखूर आप जलाएंगे इसके अंदर और जो स्मोकी इफेक्ट पैदा होता है, एक बढ़िया सा ऊद आप उसमें जला रहे हैं, कुछ और अच्छी हिंट्स के साथ में, एक अच्छे fragrance के साथ में वैसा कुछ अरोमा इसमें जनरेट होता है। तो ऑब्वियसली बहुत यूनिक चीज है और प्रीमियम चीज है और नीश क्वालिटी की चीज है, लेकिन फिर भी हर किसी को नहीं पसंद आने वाली है। अ, 70% जो ऑडियंस है उसे लगेगा कि अरे क्या चीज है, लेकिन जो, अ, 80% ऑडियंस है या फिर जो समझते हैं इसको ऊद को, लेदर की fragrance को, जो इन fragrance को लगाना पसंद करते हैं, उन्हें ये fragrance डेफिनेटली बहुत पसंद आने वाला है। तो यहाँ पे आपको ऊद का और लेदर का कॉम्बिनेशन मिलता है और ये दोनों कॉम्बिनेशन जब साथ में आते हैं तो आपको बहुत सॉलिड चीज़ भी मिल जाती है, किसी किसी को परेशान भी कर देता है। लेकिन उसके साथ में इसे सेटल करने के लिए इसके अंदर हल्का सा वेनिला का नोट डाला हुआ है, कुछ woody अरोमा डाले हुए हैं, कुछ एम्बर के हिंट्स डाले हुए हैं, कुछ वेनिला के हिंट्स डाले हुए हैं। और ये जो चीज़ है woody टाइप के टेक्सचर के साथ में लेदरी टाइप का लगता है, एरोमिक टाइप का, एरोमेटिक टाइप का लगता है। दोस्तों अगर आप इसे आप जब थोड़ा और स्मेल करते हैं तो आपको कार्डमम के हिंट्स भी देखने को मिलते हैं, इलायची के नोट देखने को मिलते हैं। कहीं ना कहीं जब आप इस fragrance को फील करते हैं तो आपको टोबैको के हिंट भी इसमें मिलने लगते हैं और मस्की टोन के साथ में woody कैरेक्टर ये fragrance देता है। और ओवरऑल मैं आपको कहूंगा कि इसे जरूर चेक कीजिए, उसके बाद ही इसे आप परचेस कीजिएगा। और अगर आप इसके पाँच छः स्प्रे भी लगा लेंगे तो दो घंटे के लिए काफी लाउड होता है और आराम से सात आठ घंटे नेक्स्ट डे तक भी आपके क्लोथ्स पे इसकी fragrance बनी होती है। तो उम्मीद है आपको ये चीज पसंद आई होगी, आप समझ पाएंगे होंगे इस fragrance के बारे में। कॉलेज में नहीं लगा सकते हैं आप इसे, आप इसे ऑफिस वेयर नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको डेली वेयर कुछ करना है, कहीं आप जा रहे हैं, कहीं गैदरिंग में जा रहे हैं, पब्लिक गैदरिंग में जा रहे हैं तो काफी बढ़िया रहेगा। विंटर में अगर आपको लगाना है तो काफी बढ़िया रहेगा। ठंडे एटमोस्फेयर के लिए ही मैं सजेस्ट करता हूं। अगर आप गर्मी में लगाएंगे तो काफी तकलीफ आपको हो सकती है और साफ सा नाक में चुभेगा। अब जो Part 8 है Lattafa pride सीरीज का वो खत्म हो चुका है और Part 9 यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है, जरूर जाके वो चेकआउट कर लीजिए। और अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और हमारा जो वेबसाइट है Fragstalk डॉट इन वो जरूर चेकआउट कर लीजिए। बहुत अच्छे प्राइस पॉइंट है, फास्ट डिलीवरी है और हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिसिटी की हम गारंटी लेते हैं। Part 9 देख लीजिए।